नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवे बहुचर्चित बाटला हाउस एनकाउंटर केस में साकेत कोट ने इंडियन मुझाहिद्दीन के आतंकी आरिस खान को दोशी करा दिया है उसकी सजा पर 15 मार्च को फैसला होगा इससे पहले 2013 में शहजाद एहमत को सजा हो चुकी है दोनों बाटला हाउस एनकाउंटर के बीच भाग गए थे इनके दो आतंकी साथी आतिफ आमीन मुहम्मद साजिद मारे गए थे जबकि मुहम्मद सैफ पकड़ा गया था दिल्य पुलिस के इंस्पेक्टर मोहंचन शर्मा इसमें शहीद हो गए थे जबकि दो पुलिस करमी घायल हुए थे वर्ष 2008 में दिल्य जैपूर एहमदाबाद और यूपी की अदालतों में हुए धमाकों का आरूपी आरिस खान मुख्य साजिश करता है इन धमाकों में 165 लोग मारे गए थे और 535 लोग घायल हुए थे तब इस पर 15 लाक रुपे का इनाम था और इसके खिलाफ इंटरपोल के जर्ये रेड कॉर्नर नोटिस निकला हुआ था आजमगड के रहने वाले आरिफ खान उर्फ जुनेद को स्पेशल सेल की टीम ने फरवरी 2018 में गिरफतार किया था इसके पकड़े जाने से इंडियन मुझाहिदीन को दोबारा खड़ा करने के इसके मनसूबे ध्वस्त हो गए थे इस स्पेशल सेल को पता चला कि प्रतिबंदिस संगठन सिमी और इंडियन मुझाहिदीन के लोग नैपाल से युवाओं को देश में अवैद गतिविदियों के लिए तयार कर रही है इसके बाद सिमी से जुड़े अब्दुल सुहान उर्फ तौकीर को जनवरी 2018 में गिरफ़तार किया गया तौकीर ने आरिस खान के बारे में कई एहम जानकारियां दी थी इसी जानकारी के बाद पता चला कि आरिस खान 13 फरवरी 2018 को भारत नैपाल सीमा के बनबसा बॉर्डर से अपने किसी साथी से मिलने यूपी आने बाला है सूचना पर उसे गिरफ़तार कर लिया गया था आरिस ने मुझफर नगर के SD कॉलिज से बीटेक की पढ़ाई की है वो बम बनाने में एक्सपर्ट है धमाकों के बाद आरिस नैपाल भाग किया और वहां की नागरिक्ता हसिल कर सलीम नाम से रह रहा था उसने इसी नाम से पास्पोर्ट भी बनवाया था आरिस ने नैपाल में एक रेस्टोरेंट खोला था और इसके लावा वो वहां पर पढ़ाता भी था वो नैपाल में 2014 तक रहा इस दोरान वो रियाज भटकल के संपर्क में आया रियाज ने उसे इंडियन मुझाहिदीन को दोबारा खड़ा करने के लिए साउधी अरब बुलाया वो 2014 में साउधी अरब गया और वहां एक मजदूर बनकर सिमी और आईयम के लोगों से मिलता रहा वर्ष 2017 में वो साउधी अरब से वापस लोटा फिर वो भारत में इंडियन मुझाहिदीन को खड़ा करने के लिए नैपाल से गतिविधियां चला रहा था और 2018 में इसी सिलसिले में भारत आते वक्त पकड़ा गया आरिस को जिहाद के लिए आतिफ अमीन ने प्रेरित किया था जिसके बाद आज आरिस को साकेत कोट ने दोशी करार दे दिया फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार